डॉक्टर साहब, बहुत दिनों से हम परेशान हैं, हमें जुकाम, खांसी, कफ, कोल्ड, एलर्जी जैसी समस्या होती है। तो क्या वास्तव में हमें किसी ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, और अगर ट्रीटमेंट की ज़रूरत है तो कौन सा ट्रीटमेंट है जिससे हम जल्दी ठीक हो सकें? तो सबसे पहले तो मैं आप सभी को सिम्टम्स बताऊंगा। अगर आपको वो सिम्टम्स, सभी सिम्टम्स मैच होते हैं या उनमें से कोई एक आध सिम्टम्स मैच होता है तभी आप इस वीडियो को पूरा देखें, अदरवाइज आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं, कोई बात नहीं। दूसरा, ये वीडियो मैं शॉर्ट बनाने के लिए कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि ये हमारे कुछ व्यूअर्स का कमेंट्स था कि सर आप छोटा वीडियो बनाएं जिससे कि हम आसानी से उसे देख सकें। ठीक है, मैं आपके बात मान लेता हूँ और छोटे से छोटे वीडियोस बनाने की मैं कोशिश करूँगा, पाँच छः मिनट का अप्रॉक्स। तो यहाँ पर बस आपको ये वीडियो अगर आपको लगता है कि आपके सिम्टम्स से एक आध मैच हो रहा है तो इस वीडियो को पूरा देखें। मैं आपको सिम्टम्स बता देता हूँ। जिनको गले में बलगम चिपका हुआ है उनके लिए ये वीडियो है। जिनको खांसी है लेकिन खांस नहीं पाते हैं और उनको सूखी खांसी भी बहुत आ रही है। इसके अलावा तीसरा सिम्टम्स है, उनको नाक से पानी आने लगता है, आंखों में जलन होती है, आंखों आंखें लाल हो जाती हैं, उनके लिए। जिनको अस्थमा की शिकायत है, जिनको डस्ट पॉलन से एलर्जी है, जिनको कुछ खाने पीने की चीज़ों से एलर्जी है, उनकी उन सभी के लिए ये वीडियो है। तो इस वीडियो को पूरा देखें जिनको ये सिम्टम्स मैच हो रहे हैं। अब हम समझते हैं इस वीडियो के क्या-क्या इंपॉर्टेंस है। देखिए, जब हमें एलर्जी होती है तो एलर्जी होने के काफ़ी सारे कारण हैं। कई मरीज ऐसे होते हैं जिनको खाने पीने की चीज़ों से एलर्जी होती है, कई मरीज ऐसे होते हैं जिनको डस्ट से एलर्जी होती है। तो ये मेडिसिन जो मैं आप सभी को बता रहा हूँ, इसमें डस्ट से होने वाली बीमारियाँ, जितनी भी एलर्जी है डस्ट से, आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। तो जिन मरीजों को डस्ट से बहुत ज़्यादा एलर्जी होती है, उनको थोड़ा बहुत डस्ट में जाने, यानी धूल मिट्टी में जाने से पॉलेंस उनको अगर लगते हैं तो उनको नाक से छींक आने लगती है, बहुत जल्दी नाक से पानी आने लगता है, आंखें लाल हो जाती हैं, आंखों से पानी आने लगता है, आंखों में जलन होने लगती है। तो इस मेडिसिन के बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। इसके अलावा जिनको गले में दर्द है, गले में दर्द के साथ में उनको गले में बलगम चिपका हुआ लगा रहा, चिपका हुआ रहता है और उनको लगता है कि इसे बाहर निकाला जाए, तो बाहर निकालने के लिए वो करते हैं <clears throat> तो ऐसी सिचुएशन शॉर्ट थ्रोट में भी होती है और शॉर्ट थ्रोट के कुछ कारण अलग होते हैं। तो जिनको बलगम गले में चिपका हुआ है उसे आसानी से बाहर निकालने में मदद करता है, इसके लिए भी बहुत अच्छे रिजल्ट इस मेडिसिन के हैं। और जिनको लगता है कि सूखी खांसी हमें है और सूखी खांसी के साथ में कई बार वो खांस नहीं पाते हैं, उनको चेस्ट पेन होने लगता है या फिर उनको कुछ ऐसा इरिटेशन होता है, सांस फूलने लगती है, अस्थमा जैसी शिकायत होती है, अस्थमा के अटैक्स आने लगते हैं, तो ऐसी सिचुएशन में भी आप इस मेडिसिन का अच्छे तरीके से यूज कर सकते हैं और आप बहुत अच्छे तरीके से बहुत जल्दी इस बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं इस मेडिसिन की सहायता से। तो जिनको भी अस्थमा की शिकायत है, अस्थमा की वजह से उनको कई बार सांस लेने में तकलीफ होती है, डिस्निया होता है, कई बार उनको खांसी आती है, खांस नहीं पाते हैं, सूखी खांसी होती है, ड्राई कॉफ होता है। तो ऐसे सिचुएशन में ये बहुत अच्छी उपयोगी मेडिसिन है। जिनको गले में बलगम चिपका हुआ है, गले में आ, गले में बलगम जो चिपका है उसे बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, या जिनको सुबह सुबह मॉर्निंग में बहुत ज़्यादा बलगम बनता है उसके लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। स्पेशली एलर्जी, किसी भी तरह की एलर्जी हो, बहुत अच्छे इस मेडिसिन के रिजल्ट्स हैं। आप हर तरह की एलर्जी में ज़्यादातर इस मेडिसिन को यूज़ किया जाता है और एलर्जी में बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब होने वाली होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसे आप अच्छे तरीके से यूज कर सकते हैं। इस मेडिसिन का नाम है जस्टिशिया एदोटोडा। ये एक ऐसी मेडिसिन है जिसे आप यूज करके एलर्जी में स्पेशली यूज करके आप अपनी बीमारी को ठीक कर सकते हैं। और आसान तरीके से आप जिनको काफ़ी सारी मेडिसिन सिस्टम है, जैसे एलोपैथी में काफ़ी सारी दवाइयाँ वो खाते हैं उनको रिलीफ नहीं मिलता है, काफ़ी टाइम से वो रेगुलर मेडिसिन लेने के बाद भी उनको रिलीफ नहीं मिलता है, तो इस वीडियो में आप सभी के लिए बहुत ही रामबाण मेडिसिन मैं आप सभी को बताना हूँ, जो कि आप यूज करके अपनी आसान तरीके से अपने पेशेंट को ठीक कर सकते हैं और बहुत अच्छे तरीके से इस मेडिसिन के रिजल्ट पा सकते हैं। तो यहाँ पर जो जस्टिसिया एथोटिडा है वो बहुत अच्छी मेडिसिन है। ये थर्टी पोटेंशियल में दिन में दो बार सुबह शाम को ले सकते हैं। जिनको क्रॉनिक प्रॉब्लम्स है उनके लिए डोज अलग है, जिनको एक्यूट है, एक्यूट मतलब कि हाल फिलहाल में उनको ये प्रॉब्लम स्टार्ट हुई है, जिनको दस बारह दिन में, पंद्रह दिन में, बीस दिन में स्टार्ट हुई है प्रॉब्लम, तो वो पंद्रह दिन जैसे ही लेंगे उनकी समस्या ठीक हो जाएगी। इसके साथ में अगर क्रॉनिक की बात करें तो क्रॉनिक यानी कि जिनको लंबे समय से बीमारियाँ हैं, लंबे समय से परेशान है, लंबे समय से एलर्जी है उनको, जरा सा वो धूप में निकलते हैं, जरा सा वो मिट्टी के या कणों के उसमें कांटेक्ट में आते हैं, पराग कणों के कांटेक्ट में आते हैं, या फिर उनको कुछ खाने पीने की चीज़ों से एलर्जी है या उनको ज, कुछ जानवरों से एलर्जी है, तो ऐसी सिचुएशन में आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। बहुत बहुत अच्छे तरीके से इसके रिजल्ट्स आप पा सकते हैं। यहाँ पर क्रॉनिक की अगर बात करें, जिनको लंबे समय से बीमारी है, वो इस मेडिसिन का वन एम पोटेंशियल में पंद्रह दिन में एक बार लें, जैसे कि आज लिया उसके पंद्रह दिन बाद फिर से हमें रिपीट करना है और दो या तीन ड्रॉप्स केवल डायरेक्ट टंग पे डालना है। और आप देखेंगे कि तीन चार महीने आपके जो तीन चार महीने के अंदर जो आपकी क्रॉनिक परेशानी थी वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। तो जस्टिशिया एथोडिडा बहुत ही कमाल की मेडिसिन है और एलर्जी में स्पेशली बहुत ज़्यादा यूज होने वाली दवाई है, तो आप इसे यूज कर सकते हैं। क्रॉनिक का हमने समझा, एक्यूट का समझे। अगर बात करें इसके अलावा कुछ और मेडिसिन अगर आप लेना चाहें तो नेट्रम म्यूरेटिकम, नेट्रम म्यूर एक बहुत कमाल की मेडिसिन है। इसे आप 200 पोटेंशी में दिन में एक बार यूज करें और करीबन करीबन पंद्रह दिन तक आप यूज करें, बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे इस मेडिसिन के साथ में अगर आप लेते हैं तो। और याद रखें कि जो वन एम की पोटेंशी है पंद्रह दिन में आप एक बार ले रहे हैं, उसके साथ में इस दवाई का यूज न करें, यानी कि जिस दिन आप उस दवाई को ले रहे हैं वन एम पोटेंशी को, उस दिन आप इस नेट्रम म्यूर को दवाई को न लें, उसका एक दिन छोड़ के आप उस दवाई को स्टार्ट कर सकते हैं। आज का वीडियो हमने एलर्जी के रिलेटेड जो बीमारियाँ थी उनके इलाज के बारे में समझा है और कारण I think आप सभी जानते हैं। सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करें। अगर आप हमारे नए चैनल पर सपोर्ट नहीं किए हुए हैं, हम आपकी डिमांड्स पर छोटे वीडियोज़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपका फ़र्ज़ बनता है, हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम आपको सपोर्ट करें, आप हमें सपोर्ट करें। हमारा न्यू चैनल है जिस पर लगभग लगभग बहुत अच्छे वीडियोज़ हम पब्लिश कर चुके हैं, अपलोड कर चुके हैं। तो आप अगर वहाँ पर भी हमें वीडियोज़ देखना चाहते हैं, सपोर्ट करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो की लिंक, उस चैनल की लिंक हमने कमेंट बॉक्स में दी हुई है और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। Thanks for watching, नमस्कार, जय हिंद।